हेलो फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो आपका अप्रैल मंथ है, अप्रैल मंथ में फुल मंथ के जो है इंपॉर्टेंट में जो आपके लिए लेके आया हूँ करंट अफेयर के क्वेश्चन। ये सभी वही क्वेश्चन हैं जो कि मुझे लगा कि ये पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट अप्रैल से हम तीस तक टोटल क्वेश्चन इसमें करेंगे और जो आपके मैक्सिमम क्वेश्चन है जैसी मैं उम्मीद करता हूँ वो इसी वीडियो से आपके पूछे जा सकते हैं जितने भी आपके आगामी एग्जाम आने वाले हैं। चलिए जिस समय को व्यर्थ ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके पास, ओडिशा दिवस या उत्कल दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है फर्स्ट अप्रैल को। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि फर्स्ट अप्रैल को किया है ओडिशा की स्थापना हुई थी, तो ये आपने याद रखना है। वन लाइनर क्वेश्चन है, डायरेक्ट करेंगे, ज़्यादा डिटेल में स्टडी नहीं करेंगे, बस आपने एक बार वीडियो को पूरा देखना है ताकि आपको जो थोड़ा सा रिवाइज करने पे आपको याद आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, किस आईआईटी संस्थान की एक टीम ने क्वारंटाइन ऐप लॉन्च की है? तो ये की है आईआईटी बॉम्बे ने। तो किसके द्वारा की गई है क्वारंटाइन ऐप लॉन्च? तो ये की गई है आपकी आईआईटी बॉम्बे। अगर बात की जाए आईआईटी बॉम्बे की तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 1958 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, किस मंत्रालय ने स्टैंड इन इंडिया नामक पोर्टल शुरू किया है? तो ये कौन सा पोर्टल है, यह आपने नाम याद रखना है। स्टैंड इन इंडिया नामक पोर्टल किस मंत्रालय ने शुरू किया है? तो ये किया है पर्यटन मंत्रालय ने। क्यों किया है? जो विदेशी पर्यटक है जो इंडिया में फंस गए हैं उनको वापस भेजने के लिए, विदेशी पर्यटकों की मदद करने के लिए स्टैंड इन इन इंडिया नामक पोर्टल का आरंभ किया गया है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, लॉकडाउन के बाद सामान्य स्थिति बहाल करने के लिए किसकी अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय पैनल गठित किया गया है? तो ये किया गया है पीके मिश्रा। और पीके मिश्रा कौन है? पीके मिश्रा पीएम के प्रधान सचिव है एट परसेंट में। कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए किस रेलवे जोन ने सफलतापूर्वक हॉस्पिटल आइसोलेशन कोच का पहला प्रोटोटाइप बना लिया है? तो किस रेलवे जोन ने किया है? ये किया है आपका उत्तर यानी नॉर्थ रेलवे जोन ने। अगर बात की जाए रेलवे जोन की तो टोटल रेलवे जोन कितने हैं आपके इंडिया में? तो टोटल रेलवे जोन है आपके सेवनटीन, तो आपने याद रखना है। उत्तर रेलवे जोन की बात करें तो चौदह अप्रैल उन्नीस सौ बावन को इसकी स्थापना की गई थी या इसको आरंभ किया गया। किस राज्य ने active case finding app launch की है? तो किस राज्य ने की है यह हाल ही में, हाल ही में यानी कि अप्रैल में किसने की है? तो ये की है हिमाचल प्रदेश सरकार ने। अगर हिमाचल प्रदेश के सीएम की बात की जाए तो सीएम कौन है? सीएम है आपके जयराम ठाकुर, तो आपने याद रखना है। वहीं राज्यपाल की बात की जाए यानी कि गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय, तो ये भी आपने याद रखना है। वहीं अगर इसके जो चीफ जस्टिस है हिमाचल प्रदेश के एट परसेंट कौन है? तो वो है स्वांगी स्वामी लिंगप्पा नारायण स्वामी। तो क्या नाम है? लिंगप्पा नारायण स्वामी। थोड़ा सा नाम अजीब है पर याद रखना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने किस नाम से एक पहल शुरू की है जिसके तहत लॉकडाउन में चिकित्सा आपूर्ति पहुंचाई जा सके? तो ये की है लाइफलाइन उड़ान। किसने की है? नागरिक उड़ान मंत्रालय ने किस नाम से की है? तो लाइफलाइन उड़ान के नाम से लॉकडाउन में चिकित्सा आपूर्ति पहुंचाई जा सके उसके लिए ये जो है आपकी पहल शुरू की गई है। नेक्स्ट है आपके पास, भारत सरकार ने कौन सा कौन सा corona virus tracking app launch किया है? तो भारत सरकार ने कौन सा कोरोना वायरस जो है ट्रैकिंग ऐप लॉन्च किया है? तो वो किया है आरोग्य सेतु। I hope आप सभी को ये पता होगा। नेक्स्ट है आपके पास, जम्मू कश्मीर के जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट के पहले न्यायाधीश कौन बने हैं? तो पहले न्यायाधीश कौन बने हैं? ये बने हैं राजेंद्र ओसवाल। अब इसको पहले न्यायाधीश क्यों कहा है? क्योंकि जो आपका धारा 370 हटी थी उसके बाद जो पहले है भारतीय संविधान के अनुसार जो पहले न्यायाधीश चुनेंगे, कौन चुनेंगे? ये चुनेंगे आपके राजेश ओसवाल। इसी कारण इनको कहा गया जम्मू कश्मीर के हाई कोर्ट के पहले न्यायाधीश कौन बने हैं? तो कौन बने हैं? राजेश ओसवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में रेडियो स्कूल शुरू किया गया है? तो ये किया गया है मध्य प्रदेश। इसकी राजधानी भोपाल है। अगर बात की जाए तो यहाँ पे अभी कमलनाथ जो है वो सीएम थे, लेकिन अभी हाल ही में क्या है 23 मार्च को आपके शिवराज सिंह चौहान जो है यहाँ के सीएम बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, किस देश ने मात्र 10 दिन में 4000 बेड बना बेड का नाइटिंगेल अस्पताल बनाया है? तो किस देश ने बनाया है? ये बनाया है आपका ब्रिटेन ने। नेक्स्ट आपके पास, एडीबी ने वित्त वर्ष 2020-21 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितनी रहने का अनुमान लगाया है? तो ये अनुमान लगाया है चार परसेंट। किस बैंक हाल ही में डोर सर्विस शुरू की है? किस बैंक ने हाल ही में डोर सर्विस स्टेप शुरू किया है? तो ये किया है एसबीआई ने। और ये बात ध्यान देने योग्य है कि इस सर्विस में सिर्फ किसे लाभ दिया जाएगा? जो आपके सीनियर सिटीजन है उन्हीं के लिए है ये डोर स्टेप सर्विस, तो आपने याद रखना है। नेक्स्ट है आपके पास, किस बैंक की सरकार ने पीएम केयर फंड में दान की गई, किस बैंक को सरकार ने पीएम केयर फंड में दान दी गई राशि को एकीकृत करने के लिए नामांकित किया है? तो किसको बैंक को किया है? वो किया है आईओबी, यानी कि आईओबी इंडियन ओवरसीज बैंक को जो है जितना भी पीएम केयर में फंड आएगा उसको इकट्ठा करने के लिए नामित किया है। वर्ल्ड बैंक ने भारत को कोविड नाइन्टीन का मुकाबला करने के लिए कितना फंड दिया है? तो ये दिया है एक बिलियन डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, विश्व कुश्ती चैंपियनशिप की रैंकिंग में भारत के पहलवान बजरंग बजरंग पुनिया को कौन सा स्थान मिला है? तो वो मिला है सेकंड नंबर। तो ये आपने ध्यान रखना है। इस मंथ जो करंट अफेयर है वो मैक्सिमम आपके कोरोना वायरस के ऊपर है, लेकिन उसके बावजूद भी मैं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट जो है सिलेक्टेड नोट्स है उसको जो है वीडियो लेके आया हूँ, तो बस आपने क्या है लास्ट तक बने रहना है।
किस राज्य के मुख्यमंत्री को हीरो टू एनिमल्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो किस राज्य के मुख्यमंत्री को किया गया है? यह किया गया है जो उड़ीसा के आपके मुख्यमंत्री है, जिनका नाम है नवीन पटनायक। तो अभी हाल ही में नवीन पटनायक को हीरो टू एनिमल्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है। उड़ीसा की अगर राजधानी की बात करें तो भुवनेश्वर है। कैबिनेट ने राष्ट्रपति और सांसदों के वेतन में कितने प्रतिशत की कटौती को मंजूरी दी है? तो ये तीस प्रतिशत। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने ध्यान रखना है। पहली बार किस देश के एक बाघ को कोरोना वायरस से संक्रमित हुआ है? यानी पहली बार किस देश का बाघ कोरोना वायरस से संक्रमित हुआ है? तो ये पहली बार हुआ है जब किसी देश में बाघ संक्रमित हुआ है, वो हुआ है अमेरिका में। World Health Day is observe on seven April. जो इस बार की थीम रही थी, इस बार जो आपका वर्ल्ड हेल्थ डे है, इस बार की जो थीम रही थी सात अप्रैल को मनाया गया है ये। तो इस बार की थीम थी आपकी support nurse and midwives. Next question है आपके पास, किस देश की राजकुमारी मारिया टेरेसा का कोरोना वायरस के निधन के कारण निधन हो गया है? तो ये किस देश की थी आपकी? तो ये थी आपकी स्पेन की। अगर इसकी राजधानी की बात कीजिए तो मैड्रिड इसकी राजधानी है और करेंसी इसको यूरो है। नेक्स्ट है आपके पास, किस सरकार ने एक नया कार्यक्रम प्रज्ञा शुरू किया है? तो ये किस सरकार ने किया है प्रज्ञा शुरू? ये क्या है? दिसपुर ने। भारतीय वायुसेना ने मालदीव को 6.2 टन दवाइयाँ दी है। इस ऑपरेशन को क्या नाम दिया गया है? इस ऑपरेशन को नाम दिया गया है ऑपरेशन संजीवनी। तो किसने नाम दिया है? ये दिया है भारतीय वायुसेना ने। किसको दी है दवाइयाँ? ये भी याद रखना है, मालदीव को दी है। किस देश में कोरोना वायरस के लिए पहला एंटीबॉडी परीक्षण शुरू कर दिया गया है? जो पहला एंटीबॉडी परीक्षण किस देश ने शुरू करने की घोषणा की है? ये की है भारत ने। इसके अलावा अगर बात की जाए, जो पहली बार टीके का मूल्यांकन जो मानव परीक्षण किया गया था वो किया गया था अमेरिका में। तो ठीक है, मानव पर परीक्षण किया गया था टीके के मूल्यांकन का, अमेरिका ने किया पहली बार, और जो भारत में किया है पहला एंटीबॉडी परीक्षण वो किया है भारत में। विश्व में 2020 के सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है बेन स्टोक्स ने। भारत में विकसित स्वदेशी कोविड 19 टेस्ट किट का नाम क्या है? तो जो भारत में स्वदेशी कोविड 19 टेस्ट जो टेस्ट किट है उसका नाम है पैथो डिटेक्ट। विश्व में सबसे बुजुर्ग व्यक्ति कौन बने हैं? तो सबसे बुजुर्ग व्यक्ति कौन बने हैं? तो ये बने हैं आपके बॉब बेटन, और ये किस देश के हैं? ये है आपके ब्रिटेन के। इससे पहले कहाँ के थे जो सबसे बुजुर्ग व्यक्ति जिनका अभी पीछे हाल ही में निधन हुआ है? वो थे जापान के। अब आपका काम है कमेंट बॉक्स में आपने कमेंट करना है कि उनका क्या नाम था जिनका अभी निधन हुआ है, जो सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे।
भारत सरकार ने कोविड 19 से निपटने के लिए कौन सा ई लर्निंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो भारत सरकार ने कोविड 19 से निपटने के लिए कौन सा लर्निंग जो है प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? आई गॉट। ऑपरेशन शील्ड किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? यह किया है दिल्ली गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डोपिंग की वजह से किस देश के वेट लिफ्टरों पर ओलंपिक 2020 पर बैन लगा दिया गया है? मलेशिया और थाईलैंड दोनों के जो आपके वेट लिफ्टर थे उन दोनों को क्या है ओलंपिक 2020 में बैन कर दिया गया है। क्यों क्या है? डोपिंग की वजह से। किस राज्य सरकार ने लोगों को सैनिटाइज करने के लिए वी शेप टनल स्थापित की है? तो ये की है तेलंगाना ने। बीसीसीआई ने आईपीएल 2020 का कौन सा संस्करण स्थगित किया है? तो यह क्या है तेरहवां संस्करण। और स्टार्ट कब हुआ था आपका आईपीएल? ये हुआ था 2008 में। तो इस बार जो आपका तेरहवां संस्करण होना था उसे बीसीसीआई ने स्थगित कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, किस सरकार ने कोरोना वायरस के उपचार के लिए प्लाज्मा थेरेपी का ट्रायल शुरू कर दिया गया है? तो किस सरकार ने कोरोना वायरस के उपचार के लिए प्लाज्मा थेरेपी का जो है ट्रायल शुरू किया है? ये किया है केरल ने। इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन है, मैंने आगे वो ऐड किया है, आप उसको आगे देखना, बस वीडियो में बने रहे, मैं आपको बताता हूँ। अंतर्राष्ट्रीय पेटेंट में पहले नंबर का आवे, आ, आवेदश आवेदक देश कौन है? तो ये पहले अंतर्राष्ट्रीय पेटेंट जो पहले जो पेटेंट किया जाता है तो अब पहले नंबर पर कौन आ गया है? ये आ गया है आपका चीन। अंतर्राष्ट्रीय, अच्छा ये हो गया है आपका क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, भारत की पहली दूरस्थ स्वास्थ्य निगरानी प्रणाली कहाँ स्थापित की गई है? तो यह की गई है ऋषिकेश में, तो ये आपने ध्यान रखना है। आईएमएफ के बाहरी सलाहकार समूह में किसे शामिल किया गया है? आईएमएफ के बाहरी सलाहकार समूह में किसे शामिल किया गया है? तो ये किया गया है रघुराम राजन को। जिम कार्बेट नेशनल पार्क में जानवरों को क्वारंटीन करने के लिए अलग वार्ड बनाए गए हैं, यह किस राज्य में है? तो जो आपका जिम कार्बेट नेशनल पार्क है इसमें जानवरों के लिए क्वारंटाइन करने के लिए अलग अलग वार्ड बनाए गए हैं। और जो आपका जिम कार्बेट नेशनल पार्क है बहुत फेमस है, ये कहाँ है आपका? उत्तराखंड में। और इसको अगर बात की जाए इसका पुराना नाम क्या है, तो उसको पुराना नाम हेली नेशनल पार्क था। किस देश ने डब्ल्यू एच ओ को फंडिंग पर रोक लगा दी है? किस देश ने डब्ल्यू एच ओ की फंडिंग पर रोक लगा दी है हाल ही में? तो ये अमेरिका ने। पंद्रह वित्त आयोग के सलाहकार कौन परिषद की बैठक की अध्यक्षता किसने की है? तो अगर पंद्रह वित्त आयोग के अध्यक्ष की बात करें तो कौन है? एन के सिंघा। तो जाहिर सी बात है जो उसकी सलाहकार परिषद है उसकी अध्यक्षता भी कौन करेंगे? एन के सिंघा। अगर बात की जाए आपकी चौदह वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे, तो वाई डी रेड्डी। और जो तेरहवें वित्त आयोग के उसके है विजय केलकर। ये मैं आपको तब बता रहा हूँ क्योंकि ये पीछे शायद एलाइड के पेपर में पूछा गया था कि तेरहवें वित्त आयोग के कौन थे, चौदहवें के कौन थे और पंद्रहवें के, और ऑप्शन डी दे दिया था, उसमें पूछा गया इनमें से कौन सा सही नहीं है, तो यानी कि जो ऑप्शन डी था वो सही नहीं था, बाकी तो ये सारे ठीक थे।
मेघालय हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बने हैं? अभी हाल ही में जो तीन उच्च न्यायालयों के चीफ जस्टिस नियुक्त किए हैं, ठीक है, उनमें से एक है आपका मेघालय। मेघालय के कौन बने हैं? तो ये बने हैं जस्टिस विश्वनाथ सोमदत्त। अब ये क्वेश्चन जो आपको मैंने अभी पीछे बताया कि मैं आगे बताऊंगा, कोविड नाइन्टीन के लिए प्लाज्मा थेरेपी शुरू करने वाला पहला संस्थान कौन बना है? अगर पूछा जाए पहला संस्थान, तो संस्थान है आपका किंग जॉर्ज चिकित्सा विश्वविद्यालय जो आपका उत्तर प्रदेश में है। वहीं अगर पहला राज्य की बात की जाए प्लाज्मा थेरेपी का पहला राज्य, तो ये है आपका केरल। लेकिन अगर संस्थान पूछा गया है तो संस्थान है किंग जॉर्ज चिकित्सा विश्वविद्यालय जो कि कहाँ है? आपके उत्तर प्रदेश में है। संस्थान है उत्तर प्रदेश में। और अगर राज्य की बात की जाए तो पर्टिकुलर राज्य जो थेरेपी शुरू करने वाला पहला बना है तो वो है केरल। किस राज्य ने महिलाओं के लिए जीवन शक्ति योजना की शुरुआत की है? तो ये की है मध्य प्रदेश सरकार ने। इस जीवन शक्ति योजना में क्या है कि महिलाएं घर बैठे ही अपना मास्क बनाएगी और जो उस मास्क की कीमत है ग्यारह रुपये रहेगी, जो कि सरकार उनसे ग्यारह रुपये में उस मास्क को खरीदेगी। सबसे ज़्यादा सैन्य खर्च करने वाले देशों की सूची में भारत का कौन सा स्थान है? तो सबसे ज़्यादा तो सैन्य खर्च करने की देशों की सूची में हाल ही में भी रिपोर्ट आई है, तो भारत का कौन सा स्थान है? तीसरा है। पहला स्थान है आपका अमेरिका का और दूसरा स्थान है आपका चाइना का, तो ये आपने याद रखना है। तीसरे स्थान पे कौन सा है? तीसरे स्थान पे अपना प्यारा भारत देश, ठीक है, तो ये आपने ध्यान रखना है। चलिए जी नेक्स्ट आपके पास, किस राज्य सरकार ने एक साल के लिए नई भर्तियों पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये बहुत ही शॉकिंग न्यूज़ है जो हरियाणा के जो लोग हैं उनके लिए, क्योंकि जो हरियाणा सरकार है उन्होंने एक साल के लिए नई सरकारी भर्तियों पर रोक लगा दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने 2020 के लिए भारत की वृद्धि का अनुमान कितने प्रतिशत कर दिया है? तो यह कर दिया है आपका 0.2 प्रतिशत। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो। अच्छी तो क्या लगनी, आपके कंटेंट से रिलेटेड होगी तो जाहिर सी बात है आपके लिए हेल्पफुल रहने वाली है। शायद आपको लगा कि थोड़ा मैंने जल्दी जल्दी बोला इसके लिए, ताकि जो वीडियो है आपका काफ़ी लंबा ना बन जाए। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। बाकी आप वीडियो में बने रह सकते हैं, आगे आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपने अभी तक नहीं किया है।